दोस्तो टीम इंडिया के विकेट कीपर बलेबाज और मौजुदा दौर के सबसे बड़े मैच विदर में से एक रिशप पंथ 25 साल के हो गए है 4 अक्टूबर 1997 को उत्राखणवे जन्मे पंथ को आज उनके लाखो फैंस सोसल मिडिया पर वधाई दे रहे हैं पंथ ने बहुत ही कम वक्त में बड़ा नाम कमाया है इस खिलाडी ने अपने टैलेंट के दम पर भारत को कई मैच जिताए है रिशप पंथ के करियर की बात करें तो उन्हें आने वाले वक्त में टीम इंडिया का कप्तान माना जा रहा है हालकि टीटवंडी फॉर्मेट में उनका प्रदर्शन कुछ खास नहीं रहा है लेकिन टेश्ट फॉर्मेट में उनका प्रदर्शन कमाल है इसमें कोई दोराय नहीं है कि आज पंथ दुनिया के सबसे सफल क्रिकेटरों में से एक है जिसकी वज़र उनकी मैनत है लेकिन पंध की सफलता में तीन महिलाओं का भी हाथ है रिशब पंध के जीवन की पहली और सफसे खास महिला उनकी मा सरोज है पंध के पिता के दिहान के बाद मा सरोज नहीं उन्हें पाला पोशा पंध जब 12 साल के थे तो वो अपनी मा के साथ ही रुर्की से ट्रेन में दिल्ले आया करते थे वो हर्शनिवार रहिवार को तारक शिन्हा की सोनेट क्रिकेट एकड़मी में ट्रेनिंग करते थे वही रिशब पंध की जीवन में दूसरी सबसे खास महिला उनकी बहन साक्षी है शाक्षी पंध रिशब की बड़ी बहन है वो दून कॉलेज बे पढ़ी है और फिलहाल वो बिटे में पढ़ाई कर रही है अक्षर साक्षी को पंध को चियर करते हुए शेडम में देखा जाता है साक्षी पंध की बड़ी बहन होने के साथ उनकी अच्छी दोस्त भी है जो उनकी नीजिस समस्याओ का हल भी करती है वही रिशापपन की जीवन में तीसरी और बेहत खास महिला है उनकी गल्फ्रेंड इसानेगी इसानेगी से अपने रिलेशन्सिप का खुलाशा रिशापपन ने साल 2019 में किया था इसानेगी एंटिरियल डिजाइनर है वो अक्षर पन्त को सपोर्ट करने शेडम में पहुँचती है पन्त के बर्थडे पर इसानेगी ने उन्हें बर्थडे विश करते हुए खास वीडियो भी शेयर किया